नमस्कार दोस्तों, मैं हूं kartik वेस्ट बंगाल कोचबिहार से। तो आज हम बात करेंगे Bolero ambulance M two D I C R. इस गाड़ी में अगर वाटर इन फ्यूल सेंसर का लाइट ग्लो करेगा और आपका गाड़ी में पुअर पिकअप का इशू होगा, तो इस प्रॉब्लम को कैसे सोल्यूशन करें, चलो देखते हैं मेरे साथ ये वीडियो लास्ट तक। तो सबसे पहले आप लोगों को दिखाने की कोशिश करता हूँ, इस गाड़ी में जो प्रॉब्लम हो रहा है, स्टार्ट करने के बाद तो कोई लाइट है नहीं क्लस्टर मीटर में, लेकिन कुछ देर के बाद आपका क्लस्टर मीटर में वाटर इन फ्यूल सेंसर का लाइट ग्लो करता है और आपका गाड़ी का पिकअप का इशू आ जाती है। उसके साथ साथ आपका गाड़ी का आरपीएम थोड़ी हाई हो जाती है। तब जाके आपको क्या करना चाहिए, खास करके एम्बुलेंस जो भाई लोग चलाता है, ड्राइवर लोग, उसके लिए ये वीडियो मैंने बनाया है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो वाटर इन फ्यूल सेंसर का लाइट ग्लो कर रहा है, उसके साथ साथ इसके आरपीएम थोड़ा हाई हो जा रहा है, हज़ार से लेके चौदह सौ आरपीएम तक हाई हो रहा है। तब आपको क्या करना है, आपका गाड़ी का एक्सेलेटर ठीक ठाक तरह से काम नहीं करेगा, तब जाके आपको क्या करना चाहिए इस वीडियो में पूरा डिटेल्स बताएंगे आप लोगों को। तो एक्सेलेटर हमने पूरा दबा दिया, लेकिन इसमें आरपीएम नहीं बढ़ रहा है, और आरपीएम नहीं बढ़ेगा तो आपका गाड़ी का पिकअप का इशू रहेगा। खास करके एम्बुलेंस में अगर ऐसा प्रॉब्लम आती है तब आपको क्या करना चाहिए, यानी आपका जो गाड़ी है अगर ऐसा प्रॉब्लम रास्ते के बीच देती है, अगर आपका गाड़ी के अंदर पेशेंट है, तब आपको क्या करना चाहिए, ड्राइवर भाई लोग ये काम कर सकते हैं। ये काम करने के लिए सबसे पहले आपको बोनट का हुड खोलना है। हुड खोलने के बाद बाएं की तरफ बैटरी के आगे थोड़ी डीजल फिल्टर का वहाँ पे आपको जो सेंसर है वाटर एंड फ्यूल सेंसर, उसको लूज़ करना है और लूज़ करके वहाँ से ड्रेन कर देने से आपका ये प्रॉब्लम शॉर्ट आउट होने के चांसेस हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट गाड़ी में वाटर चला आने से फिल्टर के अंदर ये लाइट ग्लो करता है और आरपीएम का इशू आती है। तो ये लाइट जब आएगा तब जाके आपको बोनट खोल के ये जो सेंसर है कपलर को खोलना है और उसका जो सेंसर है वाटर इन फ्यूल सेंसर को एंटी क्लोज वाइज घुमा के, ऐसे घुमा के थोड़े लूज करके यहाँ से वाटर ड्रेन कर देना है। वाटर ड्रेन करने से आपका प्रॉब्लम सोल्यूशन हो जाएगा और सोल्यूशन होने के बाद आपको गाड़ी चला सकते हो, फिर कोई दिक्कत नहीं आएगा। हंड्रेड परसेंट केस में वाटर आने से ही ऐसा प्रॉब्लम आती है। तो आप लोगों को ऐसे करके डीजल फिल्टर के वाटर इन फ्यूल सेंसर को लूज़ करना है और लूज़ करने के बाद वाटर थोड़ी ड्रेन होने जाने से आपको ये टाइट कर देना है, उसके बाद गाड़ी को चलाना है। तो इस गाड़ी में थोड़ा अलग प्रॉब्लम है, ये भी एम्बुलेंस कार है और इस गाड़ी में हमने पहले ड्रेन कर दिया और उसके बाद गाड़ी को चलाया, लेकिन फिर ये प्रॉब्लम आती है, क्लस्टर मीटर में वो लाइट जल जाती है और पिकअप का इशू आती है। उसके बाद हमने इसका फ़िल्टर खोल लिया, फ़िल्टर भी तो ठीक है।
देखने से तो ऐसा लग रहा है फ़िल्टर बिल्कुल ओके है। कुछ दिन पहले ये फ़िल्टर चेंज किया है। तो अभी इस गाड़ी का हम पहले लाइन चेक करेंगे और सेंसर को चेक करेंगे। चेक करने के बाद देखेंगे किस चीज़ का फॉल्ट है और इसका डीजल का कंडीशन भी हम चेक करेंगे, इसमें पानी कितना आ रहा है, ठीक है ना। क्योंकि ज़्यादातर अभी पंप में पानी आने से ऐसा प्रॉब्लम आती है इस गाड़ी में। और ये लाइट क्यों दिया हुआ है इस गाड़ी में, यानी सभी गाड़ी में इस लाइट दिया हुआ है वाटर इन फ्यूल सेंसर का, क्योंकि आपका जो फ्यूल इंजेक्शन और पंप है वो बच जाए, सेव रहे, इसलिए ये लाइट जलती है क्लस्टर मीटर में, ठीक है ना। तो हमने फिट कर लिया और फिट करने के बाद ये जो हमने पाया इस गाड़ी का वाटर इन फ्यूल सेंसर का इशू था, लाइन तो ठीक था, वाटर भी नहीं था, लेकिन इस गाड़ी का सेंसर का इशू था, इसलिए ये लाइट ग्लो कर रहा है। तो ऐसा प्रॉब्लम होने से आपका दो तीन जो प्रॉब्लम हो सकती है। सबसे पहला आपको वाटर को ड्रेन करना है, दूसरा आपका लाइन चेक चेक करना है, तीसरा आपका सेंसर फॉल्ट हो सकता है, वो चेक करना है, ठीक है ना। इस गाड़ी में हमने सेंसर का इशू पाया तो सेंसर को हमने चेंज कर दिया। उसके बाद हमने अभी गाड़ी को ट्रायल करेंगे, ट्रायल करके देखेंगे इस गाड़ी का प्रॉब्लम सोल्यूशन हुआ है कि नहीं। तो दोस्तों देखिए इस गाड़ी का प्रॉब्लम सोल्यूशन हो गया, हमने अभी ट्रायल में आया है। तो मेरा वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक शेयर कमेंट करें और मेरे चैनल में नया है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो हमने अभी ट्रायल करके गाड़ी को डिलीवर्ड करेंगे। तो मेरा वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक शेयर कमेंट करें और मेरे चैनल में नया है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you watching for my video.